Hello friends, welcome to our YouTube channel TAIYARI EXAM KI। तो आज के इस वीडियो में हम लोग कक्षा बारहवीं हिंदी दिगंत भाग दो से जो प्रतिपूर्ति होता है गद्यखंड के बाद काव्यखंड का सभी हम objective वीडियो बना चुके हैं। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो playlist का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो ये हम लोग प्रतिपूर्ति से देख रहे हैं कुछ Mvvi objective question answer जो कि आपके आने वाली परीक्षा में बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। तो देखिए, इनमें पहला लेखक है गाई डी मोपासा, जिनका लिखे हैं रस्सी का टुकड़ा, और इनके जन्म 1850 में हुए थे और इनकी मृत्यु अठारह सौ तिरानवे में। उन दूसरे लेखक है अंतोन चेखव, और ये लिखे हैं क्लर्क की मौत। इनका जन्म 1860 में हुआ था और इनकी मृत्यु 1904 ईस्वी में हो गई थी। और आगे देखिए, ये है हेनरी लोपेज, थर्ड में ये पेशगी लिखे हैं, ठीक है, और इनका जन्म 1937 में हुआ था, ठीक है। मृत्यु का जिक्र किताब में नहीं किया गया तो आपके परीक्षा में भी नहीं पूछा जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग पिछले वाले वीडियो जैसे कि गद्यखंड के, काव्यखंड के और हिंदी व्याकरण के objective का वीडियो बन चुका है, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, ठीक है। इसके लिए लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे या फिर चैनल के playlist में भी विजिट करके आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो ज़रूर से देख लेंगे क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है सभी आपके आने वाले आगामी परीक्षा के लिए। तो आज हम लोग देख रहे हैं प्रतिपूर्ति, जो कि काव्यखंड, गद्यखंड के बाद आता है प्रतिपूर्ति, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इससे भी तीन से चार नंबर के प्रश्न आपको परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं, objective और सब्जेक्टिव मिला के, इसलिए आप लोग बुक भी रीडिंग दे दें, ठीक है। Telegram चैनल TAIYARI EXAM KI ट्वेल्थ ग्रुप ज्वाइन नहीं किए तो ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे हम आपको पीडीएफ प्रतिपूर्ति का जो भी तीन लेसन है, तीन चैप्टर है, सभी यहाँ पे सेंड कर दिए गए हैं, ठीक है। वहाँ से आप लोग जाके डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा अगर आप लोगों के पास बुक नहीं है तो, ओके। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को अभी से लाइक कर दें, ठीक है। देखिए यहाँ पे दिया गया है पहला में रस्सी का टुकड़ा। देखिए प्रश्न संख्या एक दिया गया है, किस देश में रहने वाले थे?
मोपासा,
ए में है जर्मनी, बी में है फ्रांस, सी में ब्रिटेन और डी में है जापान। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि फ्रांस, ठीक है। अब आइए हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या दो की ओर। दिया गया है रस्सी का टुकड़ा शीर्षक कहानी के रचयिता का नाम बताएं। ए में है गाई डी और बी में है आंतोन चेखव, सी में हेनरी लोपेज और डी में है जिद्दू कृष्णमूर्ति।
मोपासा,
तो दो का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि गाई डी ठीक है।
मोपासा।
देखिए प्रश्न संख्या तीन दिया गया है, गाई डी मोपासा का जीवन काल बतावे। ए में है अट्ठारह सौ तिरपन से अट्ठारह सौ छियानवे, बी में है अठारह सौ बावन से अट्ठारह सौ पंचानवे और यहाँ पे सी में अट्ठारह सौ इक्यावन से अट्ठारह सौ चौरानवे और डी में है अट्ठारह सौ पचास से अट्ठारह सौ तिरानवे। तो तीन का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा अट्ठारह सौ पचास से अट्ठारह सौ तिरानवे। ठीक है, देखिए प्रश्न संख्या चार दिया गया है, गाई डी मोपासा लगभग कितनी कहानियाँ लिखी थी? ए में दो सौ, बी में तीन सौ, सी में चार सौ और डी में पाँच सौ। तो चार का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि तीन सौ। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे प्रश्न संख्या पाँच दिया गया है, किस पात्र की मान्यता है कि हर उपयोगी वस्तु को उठा लेना चाहिए? देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए में है मलादे, बी में है होसेकम और सी में है उपयुक्त दोनों और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो पाँच का जो सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि होसेकम। ठीक है, अब आइए हम लोग चलते हैं छः में दिया गया है किसका बटुआ सड़क पर गिर गया। ए में है मलादे, बी में है होसेकम, सी में है मैत्र फॉर्च्यून फुलब्रेक और डी में है किसी का नहीं। देखिए छः का जो सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि मैत्र फॉर्च्यून फुलब्रेक। ठीक है, अब देखिए प्रश्न संख्या सात दिया गया है यहाँ पे, खाली जगह को भरे। कहानी में शब्द न सिर्फ रपट की तरह माध्यम होते हैं, न कविता की तरह स्वायत्त होते हैं, उनके भीतर एक यहाँ पे खाली स्थान चमक रहती है। तो यहाँ पे खाली स्थान की जगह पे क्या फिलअप हो जाएगा, क्या भराएगा? तो ए में है यहाँ पे तनाव भरी, बी में तनाव रहित, सी में घटी और डी में बढ़ी। तो सात का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि तनाव भरी। ठीक है, अब आइए हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या आठ की ओर। दिया गया है अपने लेखन में मोपासा ने कैसे समाज के चाल चरित्र को बेपर्द किया है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए में है संपन्न, बी में है विपन्न, सी में बुजुर्गा और डी में है दरिद्र। तो देखिए आठ का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि बुजुर्गा। ठीक है, अब देखिए प्रश्न संख्या नौ आता है यहाँ पे, एक कहानी कहाँ की दुनिया की रपट को अपने सत्य की भाषा में परिणत करती है। तो नौ का यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए में है बहिरंग, बी में है अंतरंग, सी में है अंदर और डी में है बाहर। देखिए यहाँ पे नौ का जो सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि बाहर। ठीक है, देखिए प्रश्न संख्या दस दिया गया है यहाँ पे, औरतें अपनी टोकरियों को जमीन पर रखकर बैठ गई थी और उनसे खाली स्थान बाहर निकाल ली गई थी, जिनके पांव आपस में बंधे थे, आंखों में भय साफ नजर आ रहा था, खाली जगह को भरे। तो देखिए ए में है यहाँ पे बतखें और मुर्गियाँ, बी में चुकंदर और शलगम, सी में आलू और प्याज और डी में कबूतर और बगेरी की।
चिड़िया, ठीक है। तो देखिए जो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। अगर आप लोग कहानी नहीं पढ़े तो पढ़ लेंगे, वैसे हम भी वीडियो नहीं बनाए हैं अभी, लेकिन हम बना देंगे, ठीक है, प्रतिपूर्ति का वीडियो तीनों पाठ के। यहाँ पे हो जाएगा बतखें और मुर्गियाँ। देखिए अब आइए हम लोग चलते हैं, ये तो समाप्त हो गया। अब हम लोग क्लर्क की मौत देख रहे हैं और ये दूसरा वह प्रतिपूर्ति का है, क्लर्क की मौत। और ये देखिए 2021 के फाइनल बोर्ड परीक्षा में ये प्रश्न पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो आपको वीडियो को अंत तक देखना है और वीडियो को लाइक कर दें। ए में है अंतोन चेखव की कहानी है, ए में है क्लर्क की मौत, बी में है पेशगी, सी में है रस्सी का टुकड़ा और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो जिसका पहला का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि क्लर्क की मौत, ठीक है। देखिए प्रश्न संख्या दो दिया गया है यहाँ पे, क्लर्क की मौत शीर्षक कहानी में क्लर्क का क्या नाम है, और ये भी 2021 के फाइनल बोर्ड परीक्षा में पूछे जा चुके प्रश्न है। हो सकता है आपके आने वाले 2023 के भी परीक्षा में प्रश्न पूछ दिए जाए। ए में है इवान टमी ब्रिच चेखोव, ठीक है, चेखोव, बी में है हेसेकम, सी में है फैकवा और डी में है ब्रोथ, ठीक है। तो दूसरा का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि इवान टिमी ब्रिच चेखोव, ठीक है। अब देखिए प्रश्न संख्या तीन दिया गया है यहाँ पे, चेखव किस देश के रहने वाले थे? ए में है जापान, बी में है अमेरिका, सी में है रूस और डी में है ब्रिटेन। तो तीन का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि रूस। अब देखिए प्रश्न संख्या चार दिया गया है, अंतोन चेखव का जीवन काल बतावे। तो देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको, जिसमें से ए में है 1860 से 1904, बी में है 1861 से 1905, सी में है उन्नीस सौ बासठ से 1906 और डी में है उन्नीस सौ तिरसठ से 1907। तो चार का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। ध्यान देंगे आप लोग 1860 से 1904, अगर परीक्षा में आवे तो आप लोग सही उत्तर करके आइएगा, ठीक है। ये देखिए प्रश्न संख्या पाँच दिया,
Ivan Dmitrich.
चेखोव पेशे से क्या था? ए में है मुर्गी वाला, बी में है जनरल, सी में है यहाँ पे क्लर्क और डी में है बत्तख वाला। तो पाँच का सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी यानी कि क्लर्क, ठीक है। प्रश्न संख्या छः है यहाँ पे, सिविल जनरल का क्या नाम है? ए में है निम्न में से कोई नहीं, बी में है मोपासा और सी में है चेखव और डी में है मी ब्रिजालोव। तो छः का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि मी ब्रिजालोव, ठीक है। प्रश्न संख्या सात है यहाँ पे, किस पाठ की पंक्ति है? यही तो मैंने माफ़ी मांगने की कोशिश की थी पर इसका ढंग ऐसा अजीब था, खाली स्थान कोई कायदे की बात ही नहीं की।
फिर है, फिर बात करने का मौका भी नहीं था। तो देखिए इसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा, ए में दिया गया है आप लोगों को क्लर्क की मौत, बी में पेशगी, सी में रस्सी का टुकड़ा और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पे जो सात का सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि क्लर्क की मौत। ठीक है, देखिए प्रश्न संख्या आठ आता है यहाँ पे, खाली जगह को भरे। चेखव का लेखन शासन व्यवस्था और उसके तंत्र की खाली स्थान को रेसे रेसे उखाड़ता है। तो देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए में यहाँ पे मानवीयता, बी में राजनीति, सी में अमानवीयता और डी में है मानवता। तो देखिए यहाँ पे जो आठ का सही उत्तर हो जाएगा तो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, यानी कि अमानवीयता। अब आइए हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या नौ की ओर, जो कि यहाँ पे दिया गया है। क्लर्क की गलती क्या थी? ए में है बड़े अफसर के शरीर पर छींक मार दी, बी में है बड़े अफसर के शरीर पर थूक दिया और सी में दिया गया यहाँ पे बड़े अफसर को गाली दे दी और डी में बड़े अफसर से तू तू मैं मैं कर ली। ठीक है, तो देखिए नौ का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा वो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि बड़े अफसर के शरीर पर छींक मार दी। वैसे हम भी ये कहानी जो भी हम नहीं पढ़े लेकिन हमें भी यही लग रहा था और ये सही हुआ। ठीक है, देखिए आपके पास जब कॉमन सेंस होगा ना तो आप लोग सही निकाल लीजिएगा। देखिए यहाँ पे दस है, यहाँ पे अंतोन किस स्तर के लेखक थे? ए में चीनी स्तर, बी में है वस्व स्तर, सी में यहाँ पे भारत स्तर और डी में है अमेरिका स्तर। यहाँ पे विश्व होना चाहिए लेकिन पता नहीं विश्व क्यों दिया है, I don't know. देखिए दस का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी है वस्व स्तर। ठीक है, हो सकता है वस्व स्तर हो, ठीक है, वो कहानी पढ़ेंगे हम तब पता चलेगा। देखिए यहाँ पे पेशगी दिया गया है, ठीक है, तीसरा में है पेशगी, इसे भी हम लोग देख ही लेते हैं। देखिए हेनरी लोपेज का जन्म कब हुआ था? ए में है उन्नीस सौ सैंतीस, बी में है उन्नीस सौ अड़तीस, सी में है उन्नीस सौ उनचालीस और डी में है उन्नीस सौ चालीस। ठीक है, तो देखिए जो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि उन्नीस सौ सैंतीस। देखिए प्रश्न संख्या दो दिया गया है, हेनरी लोपेज कहाँ के रहने वाले थे? ए में चीन, बी में है अमेरिका, सी में रूस और डी में कांगो यानी कि अफ्रीका। तो दो का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि कांगो अफ्रीका। ठीक है, देखिए प्रश्न संख्या तीन आता है यहाँ पे, कौन लेखक कांगो के शिक्षा मंत्री, वित्त मंत्री एवं प्रधानमंत्री रह चुके हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए में है गाई डी मोपासा, बी में अंतोन चेखव, सी में हेनरी लोपेज और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो तीन का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि हेनरी लोपेज। ठीक है, देखिए प्रश्न संख्या चार आता है आप लोगों के सामने, खाली जगह को भरे कहानी पेशगी अफ्रीकी देश कांगो के खाली स्थान जीवन की शिवंगति पर प्रकाश डालती है? तो ए में है यहाँ पे सामाजिक, बी में है पारिवारिक, सी में यहाँ पे राष्ट्रीय और डी में है अंतर्राष्ट्रीय। तो चार का जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि सामाजिक, ठीक है। देखिए प्रश्न संख्या पाँच आता है आप लोगों के सामने, किस पाठ में यह लोरी आई है? यहाँ पे देखिए, सो जा बच्ची सो जा, सो जा बच्ची सो जा, ठीक है। तो देखिए चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। ए में यहाँ पे निम्न तीनों में से किसी में नहीं, और बी में यहाँ पे रस्सी का टुकड़ा, और सी में क्लर्क की मौत, और डी में है पेशगी, ठीक है। तो देखिए जो पाँच का यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, पेशगी, ठीक है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और यहाँ पे कुछ बातें दी गई हैं आपकी किताब की है जो कि आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसका पीडीएफ हम आपको Telegram पे सेंड कर देंगे आज, ठीक है। तो आप लोग वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दे, अपने दोस्तों के पास शेयर कर दे ताकि उनकी भी तैयारी अच्छी हो सके, ठीक है। और चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके, ठीक है। अगर आप लोग Telegram चैनल TAIYARI_EXAM_KI ट्वेल्थ ग्रुप ज्वाइन नहीं किए तो ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे बहुत सारे फ्री में पीडीएफ नोट्स और आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन, हैंड रिटन नोट्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड कराए जाते हैं। इसके लिए आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब ये हिंदी का वीडियो समाप्त हो चुका है। अब हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे, जैसे कि संक्षेपण, निबंध और हिंदी व्याकरण से जो भी ऑब्जेक्टिव तो सारे ख़त्म हो गए हैं। अब जो भी हिंदी का वीडियो आएंगे ना वो सभी सब्जेक्टिव वीडियो आएंगे, तो आप लोग ज़रूर से देखें और पीडीएफ भी आएंगे तो ज़रूर से ज्वाइन कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.